एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे NIOS twelfth class economics के फोर ईयर के सॉल्व क्वेश्चन पेपर, जिसमें कि आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं विद आंसर। इन क्वेश्चन को अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं अच्छे से तो आप इजीली पास हो जाएंगे। तो अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, आप इतना भी पढ़ के जाएंगे तो भी पास हो जाएंगे। तो इन क्वेश्चन पेपर की आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, सॉल्यूशन आपके सामने रहेंगे। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो आप या फिर इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट, सबसे पहले हम इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के क्वेश्चन देख रहे हैं। तो अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप थोड़ा सा इंट्रो देख लें, क्योंकि इंट्रोडक्शन में मैं आपको पेपर करने का तरीका बताऊंगी। बाकी आप अपनी वीडियो को स्किप करके आगे हिंदी मीडियम के क्वेश्चंस देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, सबसे पहले हम इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चंस देखने से पहले मैं यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट को बता दूँ कि आपके यहाँ पर कुछ मेंशन क्या होता है, कुछ नोट्स दे रखे होते हैं आपको यहाँ पर कि सभी क्वेश्चन कंपलसरी हैं, कोई भी क्वेश्चन ऑप्शनल नहीं है कि आपको कुछ करना नहीं करना है। आपके क्वेश्चन के आगे आपको मार्क्स दे रखे हैं कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, प्लस आपको यहाँ पर दे रखा है कि कौन कौन से मार्क्स के क्वेश्चन, मतलब कितने कहाँ से कहाँ तक के क्वेश्चन जो हैं आपके कितने मार्क्स के हैं, ठीक है, सब मेंशन कर रखा होता है। बट यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट को क्या ध्यान देना है, जैसे कि आपका क्वेश्चन नंबर वन है, टू है, थ्री, फोर, फाइव, इस तरीके से आपके जो क्वेश्चंस आप देखोगे तो आपको ऐसा नहीं करना कि मैं सीक्वेंस में ही आंसर लिखूँ। आपको बस एक चीज़ का याद रखना है कि सबसे पहले आपको उन क्वेश्चन को प्रायोरिटी देनी है। फर्स्ट आपको उन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं, यानी कि हंड्रेड परसेंट आप श्योर हो कि मुझे इसका आंसर बहुत अच्छे से आता है। सेकंड, उस टाइप के क्वेश्चन को आपको प्रायोरिटी देनी है जिनमें आपको लगता है कि थोड़े बहुत क्वेश्चन आप बना के लिख लोगे और थोड़े बहुत आपको आते हैं। लास्ट में आपको क्या करना है कि ऐसा नहीं करना पेपर को खाली छोड़कर आना है या दो चार क्वेश्चन आए तो उनको ही करके आगे नहीं। आपको क्या करना है, जो क्वेश्चन आपको नहीं आते उनमें भी अपने तरीके से जो भी आप उस क्वेश्चन के जरिए, मतलब जो उस क्वेश्चन को देख के आपके माइंड में जो भी थॉट्स आ रहे हैं कि हाँ इस क्वेश्चन का आंसर ये होना चाहिए, आपको बना के उसका आंसर लिखना है, ठीक है। कुछ भी उल्टा सीधा तो नहीं लिखना। मतलब काफ़ी बच्चे बोलते हैं कि मैम गाने लिखते हैं, कुछ भी लिखते हैं या कुछ भी क्वेश्चन नहीं लिखते हैं, नहीं ऐसा तो नहीं करना, ठीक है। आपको क्या करना है, क्वेश्चन के आंसर सही से लिखने हैं, ठीक है। मतलब कुछ भी आपने जो पढ़ा है उस टॉपिक से रिलेटेड आपके माइंड में जो भी आ रहा है कि हाँ इस क्वेश्चन का आंसर ये हो सकता है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्वेश्चन का आंसर ये होना चाहिए, आप अपनी तरफ से बना के लिख कर आना, ठीक है। पेपर खाली नहीं छोड़ कर आना। चलिए, इस तरीके से अगर आप करते हैं आप ईजिली पास हो जाएंगे। और बाकी इन क्वेश्चन की आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। और साथ ही साथ काफ़ी बच्चों को पता नहीं होता, अभी यहाँ पर हम वीडियो को वन बाय वन क्वेश्चन नहीं देखेंगे क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, तो हमें वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, आपका टाइम वेस्ट नहीं करना। आप यहाँ से इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, यहाँ से आप इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, अब अगर स्टूडेंट आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं या इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट, तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ कि काफ़ी बच्चे क्या करते हैं कि उन्होंने इंग्लिश मीडियम लिया होता है और बाद में वो चाहते हैं कि वो हिंदी मीडियम में एग्ज़ाम दें, तो आपके पास पूरा पूरा यहाँ पर मौका मिलता है उसकी तरफ से कि आप अगर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट तो आप इंग्लिश में एग्ज़ाम दे सकते हो, इंग्लिश मीडियम के तो हिंदी में एग्ज़ाम दे सकते हो। अगर आपने इंग्लिश मीडियम लिया हुआ था या हिंदी मीडियम लिया हुआ था और आप कोई भी अदर लैंग्वेज में एग्ज़ाम देना चाहते हो, लाइक लाइक आपके हो गए पंजाबी हो गई, गुजराती हो गई, मराठी हो गई, किसी अदर लैंग्वेज में अगर आप आंसर देना चाहते हो आपकी चॉइस है। बस आपके पास NIOS की कंडीशन है कि आपको क्वेश्चन पेपर दो ही लैंग्वेज में मिलेगा, हिंदी या इंग्लिश में। अब आपको क्वेश्चन को समझना है और उसके बाद में अपनी लैंग्वेज में आंसर लिखना है, मतलब जिस भी लैंग्वेज में आप आंसर देना चाहते हो, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा कि आपको अपने क्वेश्चन पेपर को देखना है कि कौन-कौन सी लैंग्वेज में वो क्वेश्चन को क्वेश्चन अवेलेबल है। फिर उसके बाद में अपनी आंसर शीट पे आपको मेंशन करना है कि मुझे इस लैंग्वेज में अपना आंसर लिखना है, बस आपको उसी लैंग्वेज में आंसर लिखना है। याद रहे कि आप सभी स्टूडेंट क्या करें, ऐसा ना करें कि कुछ क्वेश्चन आपने हिंदी में लिख दिए कुछ इंग्लिश में लिख दिए, नहीं, जो स्टार्टिंग आपने हिंदी में करी है तो हिंदी में ही करिए एंड, और अगर इंग्लिश में स्टार्टिंग करिए तो इंग्लिश में एंड करिए। ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी जिसमें मैंने बहुत इंपॉर्टेंट लिख रखा है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चन को गलती से भी छोड़ के नहीं जाना, ठीक है। ये आपके क्वेश्चन हैं जो कि आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड आपको इकोनॉमिक्स, अकाउंट्स और बिजनेस की तो बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएंगी कि जहाँ पर मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं, समझाए भी हैं कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, सब बता रखे हैं। न्यूमेरिकल इकोनॉमिक्स के भी बता रखे हैं, तो आप उनको देख लेना। चैनल पे आपको प्लेलिस्ट में क्वेश्चन के आंसर की वीडियो, मतलब, अ, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोज़ हैं या फिर आपके जो सॉल्व करके, अ, क्वेश्चन डाल रखे हैं, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके डालें, वो सॉल्व करके डाल रखे हैं, वो वहाँ पर सब मिल जाएंगे चैनल पर, ठीक है। आप वहाँ से उनको देख सकते हैं। अभी फ़िलहाल हम 4 ईयर के क्वेश्चंस देख रहे हैं जो कि आपके, अ, सॉल्व क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर हैं। तो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन नंबर 30 है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना आप। उसके बाद में हमारा नेक्स्ट और इनकम वाला एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के लिए आती है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को तो आप ज़रूर प्रैक्टिस करके जाइएगा तीनों मेथड से, ठीक है। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर हम यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर आपके क्वेश्चन है और इनके आंसर आपके सामने। यानी ये बिल्कुल फ्री हैं, आप यहाँ से बस इनके स्क्रीनशॉट लें। अगर आपके पास गाइड है, गाइड में टिक लगा लीजिए या फिर बुक में भी आप टिक लगा सकते हैं इन टॉपिक्स को। और आपने I hope कि अब तक कुछ ना कुछ तो पढ़ा होगा, अगर कुछ भी नहीं पढ़ा है आप इतना भी पढ़ के जाओगे ना तो पास तो आप इजीली हो जाओगे। और देखो अच्छी परसेंटेज लाने के लिए तो सिंपल सी बात है कि बहुत मेहनत करनी पड़ती है ना। अच्छी परसेंटेज लाने के लिए अगर आप चाहते हो कि मेरी, मेरी 90% आ जाए, 80% आ जाए, तो फिर उसके तरीके से मेहनत करनी पड़ती है, उसके तरीके से आपको स्टार्टिंग से पढ़ाई करनी पड़ती है। ट्यूशन्स लगाओ या फिर आ, हमारा कोर्स आने वाला है उसको ले सकते हो आप जल्दी ही, ठीक है। टीचर्स पढ़ाएंगे, बेस्ट फैकल्टी यहाँ पर आपको पढ़ाएंगे, तो आप इस तरीके से भी करके अपनी तैयारी कर सकते हो। तो अगर आपको अच्छी परसेंटेज लानी है तो उसके लिए तो देखो कोई भी आपके नॉर्मल कुछ क्वेश्चंस को लर्न करने से काम नहीं चलता, पास हो जाते हो बट अच्छे मार्क्स लाने के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है, अच्छे से पढ़ाई करनी पड़ती है, ठीक है।
ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर है और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन पे मैंने इंपॉर्टेंट लगाया हुआ है, क्वेश्चन पे टिक लगाया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोडक्शन ऑफ पॉसिबिलिटी कर्व वाला क्वेश्चन देखो कई बार यहाँ पर आ गया, डिफरेंट डिफरेंट टाइप ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं, तो हो सकता है कुछ क्वेश्चन आपके रिपीट हों, तो आप उनको देख लेना। एंड आपको प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड निकालने के लिए क्वेश्चन आता ही आता है, तो आप उसको देख लेना क्वेश्चन को। बाकी इनकम का तो मैंने आपको बताया ही कि इनकम वाला क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, ठीक है, वो तो आपको एक क्वेश्चन आएगा, सिक्स मार्क्स में क्वेश्चन आता है, ऐसा भी नहीं कि एक दो मार्क्स में क्वेश्चन आता है इनकम वाला, तो आपको सिक्स मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। एंड काफ़ी अच्छा सिक्स मार्क्स गेन करने के लिए बस आपको तीन मेथड को अच्छे से वो प्रैक्टिस कर लेनी है, बहुत ईजी है, बहुत ईजी, मतलब न्यूमेरिकल तो बहुत ही अच्छा रहता है, मुझे थ्योरी से ज़्यादा न्यूमेरिकल अच्छे लगते हैं, तो आप इजली इनमें आराम से पास हो सकते हो। न्यूमेरिकल की तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। तो जो भी इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट थे आप वीडियो को यहीं रोक सकते हैं, आपके लिए यही क्वेश्चन थे। ऑल द बेस्ट. तो चलिए अब हम देख लेते हैं हमारे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट के क्वेश्चंस। यहाँ पर भी आपको सेम ही करना है, आपको क्वेश्चन पेपर को अटैम्प्ट करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर मतलब आपको क्या करना है कि स्क्रीनशॉट लेने हैं इनके। और जैसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया है कि आप सभी स्टूडेंट को क्या करना है, आपको सबसे पहले उन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना जो आपको बहुत अच्छे तरीके से आते हैं। जो क्वेश्चन आपको नहीं लगता कि आपको अच्छे से नहीं आते उनको लास्ट के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, आप इनके अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना, खासकर पीपीसी कर्व वाला क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, तो इसको अच्छे से पढ़ लेना। एंड अगर स्टूडेंट को ये है कि उन्होंने हिंदी मीडियम में तैयारी करी और उनको लगता है कि वो इंग्लिश मीडियम में आंसर अच्छा कर सकते हैं, तो जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बताते आ रही हूँ कि आपको ऑप्शन मिलता है NIOS की तरफ से, आपके क्वेश्चन पेपर पर साफ साफ मेंशन किया गया होता है कि आप किसी भी लैंग्वेज में आंसर कर सकते हो, बस आपको क्वेश्चन पेपर जो मिलेगा वो हिंदी और इंग्लिश मीडियम में मिलेगा। आपको उस क्वेश्चन को समझना है कि आप उसका आंसर क्या लिखें, फिर उसे अपनी लैंग्वेज में आप उसका आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। बट अगर क्वेश्चन आपने हिंदी में स्टार्ट करा है तो हिंदी में पूरा एंड करिए, इंग्लिश में स्टार्ट करा है तो इंग्लिश में एंड करिए। ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन आपने हिंदी में लिख दिया, एक इंग्लिश में लिख दिया, तो तीसरा क्वेश्चन आप मराठी में लिख कर आ गए, ऐसा नहीं करना है ना। ऐसा करोगे तो फिर मार्क्स नहीं मिलेंगे। ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, थर्टी, क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है। थर्टी वन भी नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के लिए तो आता ही आता है आपसे क्वेश्चन, हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा क्वेश्चन, तो उसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर है हमारा ये, और यहाँ पर स्टार्टिंग के वन मार्क्स वाले क्वेश्चन है। याद रहे वन मार्क्स वाले क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना, मतलब स्टार्टिंग के इन्हें करने मत लगना, ये तो आप किसी से पूछ पूछ के भी काम चला सकते हो, ठीक है। मतलब थोड़ा बहुत एक मतलब जो वन मार्क्स वाले क्वेश्चन है, बाकी आपके जो क्वेश्चन मेन है उनको ध्यान देना, ठीक है। इनके चक्कर में मत पड़ना पहले स्टार्टिंग में, पहले आप अच्छे से अपने जो क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से आते हैं स्टार्टिंग में आप उन क्वेश्चन को अच्छे से करना, ठीक है। और स्टार्टिंग में जाते ही बच्चों से बातें करनी स्टार्ट नहीं करनी, क्योंकि टीचर की नज़रों में आपको ये इंप्रेशन नहीं दिखाना कि हाँ आप चीटिंग करोगे या आप बात करोगे, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट इंप्रेशन इज़ लास्ट है ना।
तो इस तरीके से आपको अच्छे से एक तो इन क्वेश्चन को प्रैक्टिस करके जाना और साथ ही साथ अपने पेपर में जिस तरीके से मैंने आपको तरीका बताया आप उसको फॉलो करते हैं, आप पास तो ईजिली हो जाओगे। और अगर आपको बहुत अच्छी परसेंटेज अगर चाहिए 90 या 80 परसेंट, तो I hope कि आपने बहुत अच्छे से तैयारी कर रखी होगी, फिर तो आपके लिए ये बहुत क्वेश्चन हेल्पफुल रहेंगे, क्योंकि लास्ट टाइम में हमें पता चल जाता है कि क्वेश्चन पेपर कैसा आता है और किस तरीके से हमें उसका आंसर लिखना होता है, तो उससे भी हमारी बहुत हेल्प होती है। तो ये आपके क्वेश्चन हैं, इनके आंसर इसके सामने हैं। लास्ट यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर है। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आपके रिपीट भी हुए हैं क्योंकि आपके अलग अलग क्वेश्चन पेपर हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चंस अगर रिपीट हो रखे हैं तो कोई नहीं, वो आपको पता चल जाएंगे जब आप उनको लर्न करोगे। तो कोशिश करना जितना हो सके न्यूमेरिकल को, तो आप जितना अच्छे से प्रैक्टिस करोगे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की उतना बेस्ट है। जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन की अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे आपके लिए वो बेस्ट ही होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। हमारे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के लिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसे लगी। आपकी कोई क्वेरी तो नहीं है, कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। काफ़ी बच्चे व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं तभी व्हाट्सएप मैंने टीम देखती है, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप या तो व्हाट्सएप पे, इंस्टा पे मुझे मैसेज कर दीजिए या फिर आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.